नमस्कार दोस्तों जैसे कि पछला वीडियो में बताया था कि ही तरफ क्या-क्या इस्टॉल किया जाता है तो पूरा डीवाइश आपने देख लिया अब कहाँ इस्टॉल किया जाता है उसके बारे में जनकर लिए जैसे कि हमारा ही चुह है म시는 इसी में फिरके सेटेन मिट shedding नहीं होता तो उसको एंगेल बना के वाल में काहीं भी दे Gleich तर्के अंदर और सकरों शयाने लगा देना उसके बाद आपका है को वाल्ब का बात किया था ₹30 पेले तुमें बता चुका हूं और यह две के लिए यह आउटलेट में भालब लगा हुआ रहता है यह हमारा फ्रेसघर्स रेशेच यह थार्मेwe कि हाई जो है उस अप्लाइमें देना है लो जो है उर रिटन डाख में देना है पीर आता है आपका सिए टू आरेज सेंसर तो यह रूम का अंदर कहीं पर फीवी सी बॉक्स में उसको लगा के इंस्टोल कर सकते हैं केबल डाल दिया हूँ सब उपर में फिर आता है आपका और 24 ंफेले में बाता चुका हूं पीर आता है आपका फिल्टर है कि हिरी फिल्टर यहां पर है यह हैं। जिसने कि अब लोग जानते हैं फिल्टर हो गया यह फॉन फिल्टर लं और तक इसको करेंगे जिसने इधर पर पूरा डॉर लगा हुआ तो इसका पीछे सेमान लिज्वेस तरह कर रहें पूरा इच्टर लीजिए तो इसे होल करके पहले उपर में डिपेस का स्टेटस बताएगा दो डिपेस लाइगा दो फिल्टर फाइंफिल्टर है फिर 2020 लाएगा यार प्लो के लिए जैसे सप्लाई डाक में लगाया जाता है यहां पर काई पर विए एर फ्लो के लिएर दिपेस और एक लगा देना है है मैंने ये ज़्यद्व इंडक्रों हुआ है मैंने तरह किया इसे से यह स्टेटर पेनल है इसमें से इस्टेटर पेनल भी है बीएपडी है दोनों का सप्लाई लिया है बीएमेज दोरा और इसका जो मेनू है उसमें क्या-क्या दिया हुआ थोड़ा चेक कर लेते हैं जिसे की पहले से है फायर इंटर्लक एचु डोर इंटर्लक रिमोट स्टार्ट बीमस बीमस स्टार्ट स्टॉप ऑटो मेनुएल बीएफडी बाइपास ऑन अप स्टेटास ट्रीप स्टेटास 230 वोल्ट से सप्लाई और 24 वोल्ट से सप्लाई यह ट्रांसफर्मार एक दिया हु मैन ब्ली म tää hell Time के मोट से मिलाइव इसमें भी दिना है ऑन फॉट मैनुएल लैक ट्रीप और कमान्न इसमें ख़ोर को चका एक्टा और देना है जैसे कंट्रूल के लिए ये इसटेटार आउन को दाक्यान करेगा ऑप dt लेखिन कंट्रूल नहीं कर सकता उसके लिए लगाया जाता है जो जीरो टू टेंट भोलते के कंट्रोल कर सकते हैं आप डाउन मतलब जैसे रेगुलेटर हो गया फेन का उसी तरह से कम बेशी में चला सकते हैं तो फोर को रेक्स्टर लगता है और इसमें भी एपडी कम्निकेशन आरेस-485 का आता है जो यहां से कम्निकेशन आपको बताएगा क्या क्या आउट पूट जा रहा है ठीक है पूरा मतलब यह एंप्यार वॉल्टेज सब कुछ इसी में बताएगा कि यह देख लिजे कि यह फोर किलोवाट्ट बीएफडी बाइपास डॉल स्टेटर स्पेनल यहां पर ओटो मैनुएल स्विच सेलेक्टर स्विच बाइपास बीएपडी स्विच बाइपास और बीएपडी का सिस्टेम नहीं लिया है यह सब जितना पॉइंट रहता है ओन आप ओटो मैनुल सब पोटेंशियल फिरी पॉइंट बनाया जाता है डी आई में कानक्शिन होता है कंट्रोलर तरफ अब केबूल कितना आया हुआ देख लेते हैं एक दू तीन चार पांच छो साथ आठ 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 के बूल आया है तो अनौप आटो मैनुल 6 खतम हो गया दू और उसके बाद अगया और एक दिया है आपको के लिए जैसे है एक रीडरी अटिरस करेगा तुस प्रिफके आठ करेंगा उसके लिए कसे सिस्ष्टेम किया दिया जाता है यहां सेट हून का 2 यूपर में भी एक है धिक नहीं रहाए उसका अंदर में अधर में हलका दिखाया वैं कि दो लगा हुआ है रिले मोड़ लगा और था चैसे कि आहीं पर भी फायर आएगा तो यूच को को ट्रिप कर देगा इस एरिया में में जिसे कि ऐडिबया है यह औनी पेल का डिवीशी पेडल है ग्लेंड किया हूं कि फूरा ग्लेंड कर दिया हुआ जैसे में जो भी केबुल डालता हूं उसका मार्किंग यहां पर लिग देता हूं पंदाव किया जरूर है तो आसान इसे आप कांटिनुठी आपको मिल जायागा बात में जबयंगे चब्षेट करेंगे पेनल कार्मिनीशन करेंगे तब इसमें एक्षट्रा दू ऑर और एक ट्रांसफर्मर दिया है चोटा बला में एक ही ट्रांसफर्मर दिया तिसमें एक्स्टवर दिया है और यह यह अभी एंट्री नहीं हुआ है और ड्रेसिंग प्रे बगेरा सब मैंने ही किया हूं तो इसके बारे में थोड़ा कमेंट किजे कैसा है कैसा नहीं उधर एक स्ट्रेटर फिनल दू ऐचे है इसलिए दू ओम तीन इसलिए लगाया इसमें बहुत ज्यादा पॉइंट हो रहा तो कंट्रोर एक के सब्सक्लिद यह गया है तुछ इतना हैं आज के लिए धन्यवाद सब्सक्राइब कीजिए जुड़े रहे और भी BMS के बार में वीडियो बनाते रहूँगा धन्यवाद